हेलो स्टूडेंट, आपने देखना शुरू कर दिया skilldirection। आज हम पीएचडी से रिलेटेड एक अपडेट लेके आए हैं। ये है Indira Gandhi national open university, यहाँ पे पीएचडी से रिलेटेड अपडेट आया है। तो बिना देर किए चलते हैं उस नोटिफिकेशन पे और दिखाते हैं आपको पूरा डिटेल्स। तो देखिए ये, ये यहाँ पे पीएचडी है निकला हुआ है। देखिए यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म क्या किन किन का है, तो एप्लीकेशन फॉर्म बीएड भी है, यहाँ पे पीएचडी है और बीएससी एंट्रेंस टेस्ट है जनवरी 2023 के लिए सब निकला हुआ है। तो आपको हम आज पीएचडी का दिखा रहे हैं, तो इस पर क्लिक करते हैं और दिखाते हैं आपको नोटिफिकेशन पे। तो देखिए यहाँ पे हम लोग आ गए हैं नोटिफिकेशन पर और यहाँ पे पीएचडी के वाले पर क्लिक करते हैं और ओपन हो जाएगा पीएचडी का नोटिफिकेशन। और तो देखिए यहाँ पे आपको पूरा है इंस्ट्रक्शन है यहाँ पे और पूरा दिया हुआ है किस तरह फॉर्म अप्लाई करना है और एडमिट कार्ड डालकर किस तरह से इसको ओबीसी और सब पूरा सर्टिफिकेट का आपको फॉर्म अप्लाई करना है, इसके बारे में आपको पूरा डिटेल्स दिया है, वेटेज दिया है, पूरा जो जो भी इंफॉर्मेशन है वो आपको यहाँ पर लॉगिन करके आप ये कर सकते हैं, यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और सिलेबस भी दे दिया गया है यहाँ पे और 55% मार्क्स दिया हुआ है। तो पूरा यहाँ पे डिटेल्स है, लेकिन हम आपको प्रोस्पेक्टस खोल कर दिखा देते हैं कि उसमें क्या है, ताकि जो भी फॉर्म अप्लाई करते समय आपको किसी प्रकार के कठिनाइयों का सामना ना करना पड़े। तो देखिए यहाँ पर जैसे ही आप न्यू रजिस्ट्रेशन पे जाइएगा तो यहाँ पे आपको इस तरह से खुल जाएगा यहाँ पे, और यहाँ पे पूरा एडमिट कार्ड आपको रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ से आप यहीं पे हैं, पता नहीं देखते हैं यहाँ पे इसको थोड़ा यहाँ पे क्लिक करने पर आ गया। देखिए यहाँ पे एडमिशन नोटिस यहाँ पे खुल गया यहाँ पे। तो जैसे ही यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो डाउनलोड होने लगा यहाँ पे। और देखिए यहाँ पे डाउनलोड हो रहा है यहाँ पे। देखिए डाउनलोड हो गया। यहाँ पे पूरा डिटेल्स दिया है यहाँ पे कि Indira Gandhi national open university में जो है पीएचडी 2022 सेशन के लिए पीएचडी निकला हुआ है और 8 जनवरी को एग्ज़ाम होंगे यहाँ पे। देखिए यहाँ पे दे दिया है यहाँ पे और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी दे दिया है कि यूजीसी के अनुसार आपको 55% मार्क्स होना चाहिए और एडमिशन क्राइटेरिया भी दे दिया है। यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के तहत है ये, एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, आपको जैसा कि मालूम है। अगर नए हैं तो जान लीजिए, आपको अगर S C S T O B C है तो आपको फाइव परसेंट का लेस मिलेगा यहाँ पे, फिफ्टी परसेंट यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे दिया हुआ है। और forty percent S C S T O B C है तो फोर्टी फाइव परसेंट दिया है रजिस्ट्रेशन के लिए। यहाँ पे एंट्रेंस टेस्ट की बात देख तो कर लें तो देखिए फॉर्म अवेलेबल हो गया है बीस नवंबर से और ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म इक्कीस से शुरू हो गया है और लास्ट जो है बीस दिसंबर होगा। और एग्जामिनेशन डेट जो होगा वो आठ जनवरी को होगा, जैसा कि मैंने आपको पहले बता दिया हूँ। तो ये हो गया। आपको फ़ी भी बता दिए हैं कि आपको एक हज़ार रुपया फ़ी देना पड़ेगा यहाँ पे। इसमें रजिस्ट्रेशन फ़ी आपका एक हज़ार है, यहाँ पे कहीं लिपि लिखा होगा, नहीं होगा तो आपको हम बता देते हैं। और फिर आपको हम प्रोस्पेक्टस भी दिखा देते हैं कि प्रोस्पेक्टस में क्या है। तो देखिए प्रोस्पेक्टस भी खुल खुल ही जाएगा अभी तुरंत। तो आपको हम प्रोस्पेक्टस भी दिखा देंगे कि उसमें ऐसा क्या है, जो भी डिपार्टमेंट वाइज इसमें कितने सीट हैं, ताकि आप फॉर्म अप्लाई करने में किसी तरह का परेशानी ना हो। देखिए प्रोस्पेक्टस खुल गए हैं यहाँ पे, इंफॉर्मेशन ब्राउज़र। लेकिन प्रोस्पेक्टस पे आगे बढ़ने से पहले चाहूँगा पूरा डिटेल्स दिखाने में कि अगर मेरे चैनल को लाइक अच्छा लग रहा है मेरा कंटेंट तो आप लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें, साथ में बेल आइकन भी दबा दें ताकि इस तरह का कोई भी नोटिफिकेशन हो आपको वन टाइम मिलता रहे। तो जैसा कि मैं ये पूरा डिटेल्स बता दिए हैं यहाँ पे, अब आपको कित, किस डिपार्टमेंट में कितना सीट है वो भी दिखा देते हैं और इम्पोर्टेंस आपको इन्फॉर्मेशन दे देते हैं। देखिए आपको एप्लीकेशन फ़ी के बारे में दे दिया है, यहाँ पे एक हज़ार रुपया लगेगा और ये वापस नहीं होंगे, एक बार ये वापस नहीं होंगे अगर एक बार आप जमा कर दिए तो एप्लीकेशन फ़ी। एग्जामिनेशन सेंटर के बारे में दिया है तो भी आपको हम बता देंगे और किस डिपार्टमेंट में कितना सीट है और सिलेबस क्या है। तो देखिए यहाँ पे ये डिपार्टमेंट वाइज यहाँ पे सीट मैं इसको बड़ा कर दिया हूँ, डिपार्टमेंट वाइज सीट है यहाँ पे। लगभग हर स्टेट के कैपिटल में आपका सीट सेंटर है एग्ज़ाम सेंटर का, जैसा कि इग्नू में हमेशा हर साल रहता है, इस साल भी वैसा ही है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हर डिपार्टमेंट में यहाँ पे है। यहाँ पे अब देखिए डिपार्टमेंट वाइज यहाँ पर सीट है और स्पेशलाइजेशन है। देखिए आप यहाँ पर कई चीज़ें बताया गया है, एक स्कूल किस स्कूल में है, डिसिप्लिन किस में है, वैकेंसी कितना है। और देख लीजिए ये आपका जो वैकेंसीज है ये रिजर्वेशन वाइज दे दिया गया है कि किस में कितना, जैसे जनरल में कितने हैं, ओबीसी में कितने हैं, एससी में कितने हैं, एसटी में कितने हैं और ईडब्ल्यूएस में कितने हैं, ये सब बताया गया है। और किस यहाँ पे जो हेड है वो कौन है ये भी बता दिया गया, ईमेल आईडी दे दिया है, कंटेक्ट नंबर, आप कंटेक्ट करना चाहेंगे तो भी दे सकते हैं। यहाँ पे दे क्राइटेरिया दिया है कि आपका क्राइटेरिया सिलेक्शन का क्या होगा, ये भी यहाँ पे दिया है, तो पूरा डिटेल्स में दे दिया है। तो मैं सिर्फ यहाँ पे आपको सब्जेक्ट का नाम बताऊंगा, डिसिप्लिन और कितने टोटल हैं वो बता दूंगा, क्योंकि अगर पूरा डिटेल्स में बताने लगेंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा। अगर आपको देखना है डिटेल्स में कि हाँ कैटेगरी वाइज कि किस कैटेगरी में कितना सीट है, तो थोड़ा पॉज करके अपने डिपार्टमेंट का, अपने डिसिप्लिन का देख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे इकोनॉमिक्स में आपको छः सीट है, सोशोलॉजी में ग्यारह सीट है और हिस्ट्री में दस है और लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस में आपको पच्चीस सीट है, साइकोलॉजी में चौदह है और ये जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन में सात सीट है और थिएटर आर्ट्स में पाँच है, फाइन आर्ट्स में पाँच है, डांस में चार है और कॉमर्स में बारह है, मैनेजमेंट में चौदह है, एजुकेशन में बाईस है, डिस्टेंस एजुकेशन में पंद्रह है और जेंडर एंड डेवलपमेंट स्टडी में पाँच सीट है और school of interdisciplinary and transdisciplinary studies में आपको एक सीट है, सॉरी दस सीट है, ट्रांसडिसिप्लिनरी में दस है, यहाँ पे देख लीजिए। और यहाँ पे है स्कूल ऑफ एग्रीकल्चर जो है और डेयरी साइंस एंड टेक्नोलॉजी में चार सीट है और डेवलपमेंट स्टडी में दस सीट है और tourism and tourism and hospitality service management में आपको अठारह सीट है और कंप्यूटर साइंस में सात है और नर्सरिंग में पाँच है, फ्रेंच में तीन है और वोकेशनल एजुकेशन एंड ट्रेनिंग में बारह है और हिंदी में तेरह है और चाइल्ड चाइल्ड डेवलपमेंट में आठ है, है और होम साइंस में आपको पाँच सीटें हैं और रूरल डेवलपमेंट में तीन है और सोशल वर्क में पच्चीस है। तो ये पूरा सीट दिया है, ये लगभग आपको दो सौ से ढाई सौ के एवरेज में सीट है हर डिपार्टमेंट में टोटल, तो काफ़ी वैकेंसी आई है। अब देख लें यहाँ पे आपको सिलेबस भी दे दिया है कि किस सब्जेक्ट में का सिलेबस क्या है, तो यहाँ से आप सिलेबस देखकर और एंट्रेंस टेस्ट की आप तैयारी कर सकते हैं। यहाँ पे पूरा डिटेल्स है यहाँ पे और research मेथोडोलॉजी क्या है आपको यहाँ से देखकर आप हर सब्जेक्ट वाइज और आप अप्लाई कर सक आप अप्लाई कर सकते हैं। जर्नलिज्म का है और हर सब्जेक्ट का है यहाँ।
तो आप यहाँ से ये करके देख के अपना सिलेबस अप्लाई कर सकते हैं। एंट्रेंस देना, देना के लिए आप तैयारी कर सकते हैं। तो ये रहा, आपको मैं पूरा डिटेल्स में दिखा देता हूँ और धीमे करके देख लीजिएगा आप। पेमेंट बैलेंस है, टेक्नोलॉजी ट्रांसलेशन कोऑपरेशन, तो ये ऐसा रहा। तो आप इसको फॉर्म अप्लाई कीजिए और अगर कोई भी इंक्वायरी है तो आप हमसे करने कांटेक्ट करके पूछ सकते हैं और मैं उसका जवाब दे दूंगा। मैं लगभग सब इन्फॉर्मेशन आपको दे दिया गया है और इसको तैयारी कीजिए और, और पीएचडी करना शुरू कर दीजिए। ये बहुत, ये सबसे बड़ी बात अंत में बता दूं कि ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, यहाँ पे डिस्टेंस में पीएचडी नहीं होता है, डिस्टेंस में मास्टर सिर्फ होते हैं। यही है information. Thank you watching my channel.